भारत में एक दिन में संक्रमण के नए मामले दो लाख इकसठ हजार को पार कर गए हैं। नए केस आने के साथ देश में कुल मामले बढ़कर एक करोड़ सैंतालीस लाख अट्ठासी हजार एक सौ नौ पर पहुंच गए हैं। एक्टिव मरीजों की संख्या 18 लाख के पार पहुंच गई, तो दूसरी तरफ बंगाल में भी हालात बहुत खराब हैं। इन सबको देखते हुए कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने पश्चिम बंगाल में अपनी सभी चुनावी रैलियां रद्द कर दी हैं। साथ ही बाकी नेताओं को भी बड़ी सार्वजनिक रैलियों के परिणामों पर विचार करने की सलाह दी है। तो और क्या कुछ कहा है Rahul Gandhi ने और इससे क्या असर पड़ेगा उनकी पार्टी पर, देखिए इस रिपोर्ट में।
देश के साथ पश्चिम बंगाल में भी महामारी तेजी से पांव पसार रही है, लेकिन इन सब से बेखबर सियासी पार्टियां बंगाल में हो रहे विधानसभा चुनाव में प्रचार के लिए बड़ी-बड़ी जनसभाएं कर रही हैं, जिसमें देश के प्रधानमंत्री मोदी से लेकर बंगाल की सीएम mamata banerjee भी शामिल हैं। कल पीएम मोदी अपनी रैली में भारी संख्या में आए लोगों को देखकर इतना खुश हो गए कि उनकी तारीफ करने लगे। लेकिन इन सब के बीच कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने बंगाल विधानसभा चुनाव में अपनी सभी रैलियां रद्द कर दी हैं। साथ ही बाकी नेताओं को भी बड़ी सार्वजनिक रैलियों के परिणामों पर विचार करने की सलाह दी है। Rahul Gandhi ने ट्वीट करते हुए लिखा, महामारी की स्थिति को देखते हुए मैं पश्चिम बंगाल में अपनी सभी सार्वजनिक रैलियों को रद्द कर रहा हूं। मैं सभी राजनीतिक नेताओं को सलाह दूंगा कि मौजूदा परिस्थितियों में बड़ी सार्वजनिक रैलियों के आयोजन के परिणामों पर गहराई से विचार करें। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में हो रहे विधानसभा चुनाव में अब तक पांच चरणों का चुनाव हुआ है, जिनमें अब तक 180 विधानसभा सीटों के लिए मतदान हुआ है, जबकि अब भी तीन चरणों का मतदान बाकी है, जिनमें 114 सीटों के लिए वोट डाले जाने हैं। ऐसे में Rahul Gandhi ने महामारी को देखते हुए बहुत बड़ा कदम उठाया है। माना जा रहा है कि Rahul Gandhi के इस कदम से बंगाल चुनाव में उनकी पार्टी पर इसका असर पड़ सकता है, लेकिन इन सब के बीच Rahul Gandhi का ये कदम उठाना उनकी मानवता के प्रति चिंता को दिखाता है। देखना दिलचस्प होगा कि पीएम मोदी और mamata banerjee भी महामारी को देखते हुए कोई ऐसा कदम उठाते हैं या नहीं। DBLIVE ki report.